नमस्कार। क्या आप जानते हैं कि बाल विवाह के तीन में से एक मामले भारत में मिलते हैं, यानी कि तीन में से एक ऐसी बच्ची जिसकी बचपन में शादी कर दी गई हो वो भारतीय है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया जिसमें ये कहा गया है कि वो शादियां जो बचपन में तय कर दी जाती हैं, होती नहीं है लेकिन तय कर दी जाती हैं, वो किसी भी लड़के या लड़की की चुनने की आज़ादी के अधिकार के खिलाफ है और वो उनसे उनका बचपन छीन लेती है। दो परिवार आपसी सहमति से बचपन में शादियां तय कर देते हैं ताकि वो बाल विवाह के अपराध की सजा से बच जाएं। तो सिर्फ ये सजा से बचने के लिए धोखाधड़ी है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अब कानून में इस कमी को पूरा करने के लिए ये फैसला सुनाया है जिसमें संसद से अपील की गई है कि बाल विवाह के खिलाफ कानून में बचपन में तय की जाने वाली शादियों को भी शामिल किया जाए और इन्हें अवैध माना जाए और ऐसे बच्चों को माइनर घोषित किया जाए जिन्हें केयर और सुरक्षा की ज़रूरत है। तो इस शो में आज हम इस ऐतिहासिक फैसले को जानेंगे और समझेंगे कि भारत में बाल विवाह के खिलाफ चल रही मुहिम के लिए इसके क्या मायने हैं। और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं खास मेहमान जो बहुत ही जाने माने चाइल्ड राइट एक्टिविस्ट हैं, बहुत ही मशहूर एडवोकेट हैं और इसके साथ साथ लेखक हैं एक महत्वपूर्ण किताब की, जिस किताब का नाम है When Children Have Children, Tipping Point to End Child Marriage. किताब के नाम से ही आप समझ गए हैं कि भुवन रिभु जी लगातार इस कैंपेन से जुड़े हुए हैं और उन्होंने इस कैंपेन की शुरुआत की है, Child Marriage Free India campaign. Bhuvan ji, स्वागत है आपका एक बार फिर से और आपके जरिए हम समझना चाहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ये एक गाइडलाइंस अब दी हैं, कितनी महत्वपूर्ण है ये, कितना अहम है और इससे ये जो गाइडलाइन अब है क्या वो एक मील का पत्थर साबित होगी इसको बदलने में?
न केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया के लिए ये एक नज़ीर है और मील का पत्थर यकीनन तौर पे साबित होगी। बच्चों का विवाह कोई सामाजिक कुरीति नहीं है, कोई सामाजिक बुराई नहीं है, ये एक अपराध है। बच्चों के विवाह का अर्थ है बच्चों का बलात्कार, बच्चों की असामयिक मृत्यु, उनके उनका पूरी तरह से इकोनॉमी और वर्कफोर्स से दूर रहना, उनके अपने बच्चों का स्टंटिंग, उनका मैलन्यूट्रिशन। अगर हम एक बच्चे की शादी कर देते हैं तो उसे हम तमाम तरह के जो उसके फंडामेंटल राइट्स हैं, मौलिक अधिकार हैं, उनसे दूर कर देते हैं।
जी।
इस पूरी दिशा में न केवल भारत में, जहां पे अभी आज के हिसाब से लगभग चार में से एक बच्ची की शादी हो जाती है। एनएफएचएस के लेटेस्ट आंकड़ों के हिसाब से भारत में 23.3 प्रतिशत बच्चियों की शादी हो रही है जिनकी उम्र 18 से 25 के बीच है। तो जब इतनी बड़ी संख्या में बच्चियों की शादी हो रही है और शादी के बाद उनका बलात्कार होता है, शादी के बाद उनकी तमाम तरह की आज़ादी छिन जाती है, न पढ़ाई की आज़ादी है, न काम करने की आज़ादी है, न घूमने फिरने की आज़ादी है, तो सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला लाखों बच्चियों को प्रतिवर्ष न केवल उनके मौलिक अधिकार वापस दिलाएगा, बल्कि क्योंकि ये एक पूरी दुनिया की समस्या है तो पूरी दुनिया के लिए ये मील का पत्थर साबित होगा।
तो बहुत बड़ा एक ये माइलस्टोन है और ये चीज़ें बदलने की सलाहियत रखता है, लेकिन अभी तक जो ये कैंपेन चल रहा है इसमें आपका तजुर्बा क्या है कि क्या रोड ब्लॉक्स रहे हैं?
सबसे बड़ा रोड ब्लॉक जो अभी भी है, आज भी भारत में है, वो ये है कि अलग-अलग हाई कोर्टों ने ये फैसले सुनाए हैं कि अगर किसी समुदाय विशेष में शादी हो जाती है एक छोटी बच्ची की, तो वो पर्सनल लॉ उस पर सुपरसीड करता है।
जी।
और अभी भी सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि पार्लियामेंट इसके ऊपर तुरंत आ, कानून में बदलाव लाए। ये पार्लियामेंट के लिए है कि इसको बदला इसको बदला जाए। एक राष्ट्र में बच्चों के लिए अलग-अलग कानून नहीं हो सकते, बच्चों की सुरक्षा का कानून एक ही होना चाहिए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बहुत क्लैरिटी से कहा। दूसरा एक बड़ा बड़ी समस्या है कि बाल विवाह के बारे में समाज में एक समझ की का कमी है, समझ की कमी है, अभाव है।
जी, जी।
उस अभाव के चलते लोग गरीबी को बाल विवाह से जोड़ते हैं, अशिक्षा को बाल विवाह से जोड़ते हैं, सुरक्षा को, बच्चियों की सुरक्षा को बाल विवाह से जोड़ते हैं। और चूंकि इसके ऊपर पिछले दो वर्ष पूर्व तक कोई भी एक देशव्यापी स्तर पे न रणनीति रही है, न इसके ऊपर काम हुआ है, तो लोगों को कानून का कोई भय नहीं रहा। पहली बार देश में बाल विवाह मुक्त भारत अभियान के तहत हमारे एनजीओ पार्टनर्स ने पूरे देश में घर घर जाके शादियों को रोकने की प्रक्रिया शुरू की।
जी, जी।
पिछले वर्ष लगभग आठ करोड़ लोगों ने इसमें शपथ ली कि हम अपने बच्चों की शादी नहीं करेंगे। पिछले एक वर्ष में एक लाख पच्चीस हजार से ज़्यादा शादियां घर घर जाके रुकवाई गईं, उनके माता पिता से अंडरटेकिंग ली गई, उसके खिलाफ इंजंक्शंस लिए गए। तो कानून का अनुपालन तो शुरू ही अभी हुआ है। जो आसाम ने किया आ, कि जिन लोगों ने भी ज़बरदस्ती शादी की या जिन्होंने शादी कर ली, वहाँ पे ऐसे पंडितों को, ऐसे मौलवियों को, ऐसे काजियों को, ऐसे परिवार वालों को प्रोसिक्यूट किया जाए जो कि अपने बच्चों की शादी कर देते हैं।
जी। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये पहली बार हो रहा है और चूंकि ये शुरुआत ही अभी है।
हाँ, मुझे याद है जी, आपने पहले भी बताया था कि वो तमाम लोग जो ऐसी शादी में शामिल भी होते हैं, शरीक होते हैं, उनको भी सज़ा मिलनी चाहिए।
जी जी बिल्कुल।
तो ये जो गाइडलाइंस अभी आई हैं, जो सुझाव हैं, उसमें ये भी कहा गया है कि बच्चियों के अलावा उन बच्चों, लड़कों को भी के ऊपर भी एक तरह से ये बहुत प्रभाव डालता है, क्योंकि अगर बचपन में शादी कर दी जाती है तो जो समाज में पितृसत्तात्मक सोच हावी है वो उन लड़कों पे भी हावी होती है और छोटी उम्र में भी वो प्रताड़ित करते हैं, जो चाइल्ड ब्राइड्स होती हैं उन्हें भी। तो वो कैसे बदला जाए, क्या उसको किया जा सकता है?
तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा इस फैसले में कि लड़कों को और लड़कियों को दोनों को ये शिक्षा दी जाए कि बाल विवाह एक अपराध है। लड़कियों को इसलिए कि वो रिपोर्ट कर सकती हैं, लड़कों को इसलिए कि वो इस अपराध के भागीदार ना बने। इसके साथ साथ यदि इसको, इसका एक प्रिवेंशन, प्रोटेक्शन और प्रोसिक्यूशन का मॉडल सुप्रीम कोर्ट ने दिया। आ, सबसे पहले प्रिवेंशन, प्रिवेंशन में अगर नाकामयाबी हो तो बच्चियों का प्रोटेक्शन और अंत में प्रोसिक्यूशन, लेकिन तीनों साथ होंगे।
हम्म।
तो सुप्रीम कोर्ट का यह कहना कि Child Marriage प्रोहिबिशन ऑफिसर बनाए जाएं, हर जिले में कलेक्टर और एसपी की जिम्मेदारी सुनिश्चित की जाए कि वो कार्रवाई करेंगे, special child marriage police unit बनाए जाएं, राज्य के स्तर पे state level child child marriage protection unit बनाए जाएं, फास्ट ट्रैक कोर्टों में इसके मुकदमे चलें। अगर कोई सरकारी अधिकारी बाल विवाह के खिलाफ जो कानून है उसका अनुपालन नहीं कर रहा तो उन अधिकारियों पे भी कार्रवाई हो।
जी, जी।
आंगनवाड़ी वर्कर्स, आपके एएनएम्स, पंचायतें, सबकी जिम्मेदारी सुनिश्चित करने का काम इस जजमेंट के माध्यम से हुआ है।
हम्म।
तो ये न केवल आ, मैं समझता हूं कि हालांकि इसमें हमारे पार्टनर एनजीओज और हमारे एक साथी ने ये पिटीशन फाइल की थी, लेकिन पूरे देश में जो बाल विवाह के खिलाफ आवाज़ें उठी हैं पिछले दो वर्ष में, और ख़ास तौर पे बच्चियों की, महिलाओं ने जो आगे बढ़ के इसमें कदम उठाए हैं, गांव-गांव में पचास हजार से ज़्यादा गांव में महिलाओं के संगठनों ने आगे बढ़ के ये कहा कि हम इस गांव में एक भी बच्ची की शादी नहीं होने देंगे।
पिटिशन भी की थी। जी, जी। हम्म। हाँ।
तो आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा इसको इंस्टीट्यूशनलाइज करो और Child Marriage फ्री विलेज बनाओ। तो इन तमाम बातों का बड़ा आ, मुझे लगता है आने वाले वक्त में फायदा होगा।
बिल्कुल, बहुत प्रभाव होगा, काफ़ी इसका इसमें बदलाव देखा जाएगा।
जी।
आपने जिस पिटिशन की बात की, हमारे साथ जुड़ी हैं उस एनजीओ से जो पिटिशनर, जहां से पिटिशन डाली गई, सुप्रीम कोर्ट के जो ये फैसला है उसका कारण है वो याचिका जो एक सिविल सोसाइटी संस्था ने दायर की। हमारे साथ हैं एनजीओ सेवा की अलका साहू। तो अलका जी, सेवा ने ये याचिका दायर की थी जिस पर ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला आया है। इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? आपको क्या लगता है कि किस तरह से चीज़ों के बदलने में ये सहायक होगा?
हम सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद देना चाहते हैं कि जो इतना बड़ा जजमेंट आया बाल विवाह को लेके, हम बाल विवाह मुक्त भारत अभियान से जुड़कर हमको हौसला मिली और धैर्य मिला। हम मिलके वो जो टू थाउजेंड थर्टी तक हम बाल विवाह मुक्त भारत और गांव बनाने के लिए हम कोशिश जारी रखेंगे।
तो भुवन जी, पूरे भारत में ऐसे बहुत सारे एनजीओज हैं जो child marriage free India campaign के साथ मिलकर काम करते हैं। तो किस तरह से हम ऐसी संस्थाओं और एनजीओज को अपने साथ ला सकते हैं कि चीज़ें जो हैं वो गांव के स्तर पे, पंचायत के स्तर पे बदलें, इन सब को जोड़ने की ज़रूरत है।
जी, दरअसल भारत में बहुत अच्छे कानून हैं, बहुत अच्छी गाइडलाइंस हैं, केवल उनका अनुपालन करवाने की ज़रूरत है।
जी।
तो भारत सरकार का मिशन वात्सल्य ये कहता है कि हर पंचायत जो अवेयरनेस के लिए काम कर रही है उसका पाँच प्रतिशत बच्चों की सुरक्षा के लिए सुनिश्चित करे। तो यदि हम यही कराने में कामयाब हो गए तो हर पंचायत में हम ये आ, कर सकते हैं कि किसी बच्चे की शादी न हो। और न केवल सामाजिक संगठन बल्कि ये तमाम देश की जिम्मेदारी है। जो लोग शहरों में रहते हैं उनके घर में काम करने वाले लोग जो हैं उनके बारे में उनकी शिक्षा सुनिश्चित करें। और बच्चियों की शिक्षा भारत के विकास का सबसे बड़ा अवरोधक है अगर उनको शिक्षा न दी जाए तो। और सुप्रीम कोर्ट की ये जो नज़ीर है, जो ये फैसला है, ये हम सबको ताकत देता है, न केवल सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन या एनजीओज को, ये पंचायत को ताकत देता है, ये पुलिस को ताकत देता है, ये कचहरियों को ताकत देता है, म्यूनिसिपैलिटीज को ताकत देता है, ये Child Marriage प्रोहिबिशन ऑफिसर्स को ताकत देता है। आप सोचिए कि सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि Child Marriage प्रोहिबिशन ऑफिसर बनाइए, और Child Marriage प्रोहिबिशन ऑफिसर जो बनाए जाएंगे इनका कोई और काम नहीं होगा सिवाय बाल विवाह के रोकने के। हर तीन महीने में ये रिपोर्ट देंगे, और अगर इन्हें हटाया जाएगा राज्य सरकार द्वारा तो सुप्रीम कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ेगी।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। जी।
सुप्रीम कोर्ट की परमिशन से जिले के लेवल पे आदमी रखा जाएगा और हटाया जाएगा। तो इतना ज्यादा इसको गंभीरता से, संगीन दृष्टिकोण से लिया गया है।
गंभीरता से लिया गया है इसकी जी बहुत अहमियत है और इससे ये ज़रूर है कि काफ़ी प्रभावी होगा ये, क्योंकि हर जगह हर ज़िले पे इस तरह के ऑफिसर्स मौजूद होंगे।
बिल्कुल।
मैं ये भी आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी किताब में भी आपने एक पूरा रोड मैप दिया है चाइल्ड मैरिजेस को रोकने के लिए, वो और जो गाइडलाइंस अभी हैं उन दोनों में किस तरह की समानताएं हैं, पर एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं और ये बातचीत उसके बाद जारी रहेगी।
एक बार फिर से स्वागत है आपका। ब्रेक के बाद हम बात कर रहे हैं जाने माने चाइल्ड राइट एक्टिविस्ट भुवन रिभू से और child marriage free India campaign जो है उसके बारे में बातचीत हो रही है। भुवन जी, जो आपकी किताब है व्हेन चिल्ड्रन हैव चिल्ड्रन, उसमें आपने एक रोड मैप भी दी है, पूरा एक स्ट्रैटेजी है कि किस तरह से हम Child Marriage को ख़त्म कर सकते हैं। तो एक तो वहाँ जो पिकेट स्ट्रैटेजी है वो क्या है उसको बताएं एक बार फिर से, और जो गाइडलाइंस अब सुप्रीम कोर्ट ने दी हैं उसमें और इस पिकेट स्ट्रैटेजी में समानताएं क्या हैं, एक तरह से वैलिडेशन है आपके उन सुझावों का।
जी, ये पहला भारत का एक तरह से रोड मैप था जब इस किताब में दिया गया कि हम 2030 तक बाल विवाह का संपूर्ण रूप से खात्मा किस तरह से कर सकते हैं।
हम्म।
तो हमने ये कहा कि भारत में दो सौ सत्तावन ऐसे ज़िले हैं जहां पे बाल विवाह की दर एक नेशनल एवरेज से तेईस प्रतिशत से ज़्यादा है।
जी।
अगर इन ज़िलों को फोकस करके काम किया जाए और इनके अलावा कुछ स्ट्रेटेजिक ज़िले जहां पे बीस प्रतिशत से ज़्यादा बच्चियों की शादी होती है, यदि हम इन ज़िलों में ही काम करके पाँच साल में एक आ, एक, एक होलिस्टिक रणनीति के तहत इसको खात्मा कर सकें तो हम टिपिंग पॉइंट पे छः प्रतिशत पे पहुंच जाएंगे।
हम्म।
हमने कहा पिकेट स्ट्रैटेजी इसके लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है। पी यानी एक रोबस्ट पॉलिसी, अच्छा कानून, किसके लिए? प्रिवेंशन, प्रोटेक्शन और प्रोसिक्यूशन के लिए, जो शब्द सुप्रीम कोर्ट ने भी कहे, और जिसमें एक रोबस्ट इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क हो, इन्वेस्टमेंट्स हो, बजट्स हो, बजटरी एलोकेशन राज्य के और केंद्र के दोनों के लेवल पे हो, कैपेसिटी बिल्डिंग हो, कम्युनिटी की कैपेसिटी बिल्डिंग हो, Child Marriage प्रोहिबिशन ऑफिसर्स की, जजों की, प्रोसिक्यूटर की, पुलिस ऑफिसर की, पंचायत की, और सबसे ज़्यादा नॉलेज बढ़े लड़कियों की भी, लड़कों की भी और पेरेंट्स की भी।
हम्म, हम्म। जी।
माता पिता को भी समझाया जाए। इसमें फेथ लीडर्स की भी भूमिका है, इसमें रिलीजियस लीडर्स की भूमिका है, उन सबको कम्युनिटीज़ को शामिल किया जाए और प्रिवेंशन पे फोकस किया जाए।
जी।
ई से हमने कहा कि ये सब मिलके जो इकोसिस्टम बनता है, बच्चे की जर्नी को फॉलो करें। बच्चा घर पे सुरक्षित कैसे है, परिवार में सुरक्षित कैसे है, स्कूल में सुरक्षित कैसे है, कम्युनिटी में, गांव में कैसे सुरक्षित है, और यदि किसी की शादी तय हो रही है तो शादी होने से पहले हम इसे कैसे बचा सकते हैं, इंजंक्शंस कैसे लिए जा सकते हैं, स्टे ऑर्डर लेके, इंजंक्शन लेके हम बच्चे को निकाल के स्किल डेवलपमेंट से, रिहेबिलिटेशन से कैसे जोड़ सकते हैं। गांव में हम वनरेबल कम्युनिटीज़ को, वनरेबल फैमिलीज़ को आइडेंटिफाई करके उनको सरकारी योजनाओं से कैसे जोड़ सकते हैं ताकि बच्चियों का आ, को बचाया जा सके, और टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हम अटेंडेंस की मॉनिटरिंग कैसे कर सकते हैं।
जी, जी।
आ, बल्कि मैंने यहाँ तक कहा कि यदि हम चांद तक पहुँच गए तो हम अपने बच्चों की तो अटेंडेंस मॉनिटर कर ही सकते हैं।
बिल्कुल।
ये तमाम बातें ईश्वर की कृपा से सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने फैसले में कह दी है, तो ये भारत में कानून है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला भारत का कानून होता है। तो अब ये एक ब्लूप्रिंट और स्ट्रैटेजी नहीं है, अब ये भारत का एक्शन प्लान है और हम सबको इसको इस तरह से पालन करना चाहिए। और अगर हम इसको पूरे देश में 2030 तक खत्म करना चाहते हैं तो ये ज़रूरी है कि इसके लिए एक देशव्यापी अभियान चलाया जाए, एक राष्ट्रव्यापी अभियान जो कि पंचायत, म्यूनिसिपैलिटी, जिला, राज्य और केंद्र सरकार सब मिलके चलाएं। हर स्कूल में, हर अस्पताल में, हर चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन में, हर पंचायत में सभी लोग इसके खिलाफ न केवल जागरूक होके शपथ लें कि हम बाल विवाह नहीं होने देंगे, बल्कि जब भी होते हुए देखें उसको रिपोर्ट करें और हर तीन महीने में हम ये सुनिश्चित करें कि इतनी बच्चियों को बाल विवाह से बचाया गया है। पिछले दिनों एक सरकारी रिपोर्ट आई है कि 11 लाख बच्चियों को इस साल सरकारी योजनाओं से जोड़ा गया है जिनका बाल विवाह होने वाला था। 11 लाख शुरुआत है और ये आ, अंत की शुरुआत होनी चाहिए इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कि आने वाले पाँच साल में 2030 से पहले हम इस बच्ची को, जो कि अपने ऊपर इस बच्चे का बोझ उठाए चल रही थी, हम इस बच्ची में बदल दें जो कि आने वाले कुछ साल के बाद उसके ऊपर केवल एक बोझ है और वो है शिक्षा का और उसके स्कूल बैग का।
बिल्कुल, आप तमाम हमारे जो व्यूअर्स हैं दुनिया भर में, उनके लिए भी आप क्या संदेश देना चाहेंगे कि क्योंकि Child Marriage, जैसा आपने भी कहा कि पूरी दुनिया में भी ऐसा नहीं कि सिर्फ भारत की ही समस्या है, और यूएन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, एसडीजीज़ हैं, उनमें से भी नंबर पाँच पे है ये जो Child Marriage को ख़त्म करने की बात है। तो भारत का जो मॉडल है उसे ग्लोबल लेवल पे किस तरह से आजमाया जा सकता है, अपनाया जा सकता है, इसके बारे में अगर आप बताएं कि एक Child Marriage फ्री वर्ल्ड के लिए क्या करना होगा।
आ, ये बहुत ही एक विश्व स्तरीय न केवल समस्या है, न केवल अपराध है, बल्कि शर्म का विषय है। ये पूरे विश्व की समस्या है और Child Marriage के ऊपर एक इंटरनेशनल कन्वेंशन, एक इंटरनेशनल कानून अभी लाया जा सकता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हमारा, हमारी सोच है, हमारा उद्देश्य है।
जी, बस एक छोटा सा संक्षेप में आपसे ये पूछना चाहूँगी मैं कि हम सब लोग एज अ कम्युनिटी इसके लिए मिलके किस तरह से प्रोएक्टिव हो सकते हैं।
जब भी हम अपने समाज में किसी बच्चे को शिक्षा से वंचित होता हुआ देखें तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाएं।
जी।
मैं कल एक बलात्कार की शिकार बच्ची की बात सुन रहा था जो स्कूल कॉलोनी नाम की जगह पर दिल्ली में रहती है, 16 साल की बच्ची जिसका जिसका यौन शोषण हुआ है और वो कभी स्कूल नहीं गई। इससे ज़्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती दिल्ली के लिए। तो हर बच्चे की शिक्षा हम सुनिश्चित करें, हर बच्ची को हम बारहवीं तक की शिक्षा सुनिश्चित करें और उसके लिए उसको अधिकार की तरह दिया जाए।
जी।
हम आवाज़ उठाएं जहां भी बाल विवाह हो रहे हैं, इसको रिपोर्ट करें। पुलिस को और समाज को एक सामूहिक रूप से इसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। हर पंचायत में हर शादी का रजिस्ट्रेशन हो, हर पंचायत इसका रिकॉर्ड रखे। जब भी किसी बच्ची की शादी हो रही है, ये सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि अब मैंडेटरीली रिपोर्ट करना है, आपकी मजबूरी है 48 घंटे में रिपोर्ट करें।
जी जी।
तो ये हम सबकी सामूहिक जिम्मेदारी है कि बाल विवाह उसी तरह इतिहास के पन्नों में रह जाए जैसे सती रह गई या जैसे और सामाजिक कुरीतियां रह गई हैं।
बिल्कुल, और ये हम सबकी जिम्मेदारी कि उसे हम इतिहास का हिस्सा ही बनाएं, जिस तरह से सती प्रथा बनाई गई। और इसके लिए आपको अपने आँख कान खोल कर रखना ज़रूरी है, जहाँ कहीं ये देखें उसे रिपोर्ट ज़रूर करें। बहुत शुक्रिया आपका भुवन रिभु जी, जुड़ने के लिए, समझाने के लिए कि क्या इसके मायने हैं सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों की और इस कानून।